हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? तो आज हम करने वाले हैं SSC BOLT OLIVEBOARD की तरफ से। OLIVEBOARD APP पर आपको ये SSC BOLT मिल जाएगा। सितंबर मंथ का करने वाले हैं, सितंबर के महीने का जो SSC BOLT है, इसमें आपके जितने भी Current Affairs हैं, बोल्ट क्या है बेसिकली, ये Current Affairs की पीडीएफ है जिसमें आपको Current Affairs दिए हुए हैं और Current Affairs के साथ साथ में इंपॉर्टेंट Current Affairs की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी इसके अंदर दी हुई है। तो ये सब आप देख सकते हैं। OLIVEBOARD की ऐप पर आपको जाना है, OLIVEBOARD APP download करनी है आपको, और वहाँ पर ना ई बुक सेक्शन आता है OLIVEBOARD के उधर, जहाँ ई बुक्स है उधर जाना और वहाँ पर लिखा होगा बोल्ट, और SSC BOLT जाकर आपको डाउनलोड कर लेना है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है। और इसके लिए आपको OLIVEBOARD की ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, देखते हैं कि एक्चुअल में SSC BOLT क्या है, किस टाइप के Current Affairs है और कैसे ये आपके एग्जाम में आपके लिए बेनिफिशियल हो सकता है। ये मैंने आपके सामने इस वक्त पर पीडीएफ खोली हुई है, पूरी पीडीएफ मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ। मंथली जीके प्रेप, हर मंथ यहाँ पर, अ, OLIVEBOARD जो है ये SSC BOLT निकालता है। इसमें आपको Current Affairs plus static GK question भी मिलेंगे। इसके अलावा कुछ और आपको जीके क्वेश्चन, एक्स्ट्रा जीके क्वेश्चन मिलेंगे जो बिल्कुल सीजीएल टीयर 2 के पैटर्न पर बेस्ड है। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। और इसमें आपको बता दूं, स्टार्टिंग में जैसे आप इस पीडीएफ को खोलोगे तो इस टाइप से आपको यहाँ पर ये दिखाएगा important current affairs, general knowledge questions, answer keys भी हैं उन जनरल नॉलेज क्वेश्चन की, ठीक है। उसके अलावा कंप्यूटर नॉलेज के कुछ क्वेश्चंस, उनकी आंसर कीज और जीके के क्वेश्चंस के आपको सॉल्यूशंस मिलेंगे और Current Affairs के क्वेश्चन के भी आपको सॉल्यूशन दिए जाएंगे जो लास्ट में दिए हुए हैं, वो आपको मैं बता दूंगी। इसके अलावा OLIVEBOARD पर अभी फ़िलहाल में चल रहा है यहाँ पर नियर अबाउट 45% ऑफ SSC और SSC प्लस Railway सब्सक्रिप्शन पर, तो इसको आप अवेल कर सकते हैं। शीतल कोड यूज़ करना है और आपको 45% ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। S H double E T A L, Sheetal code आपको यहाँ पर क्या करना है, यूज़ करना है, ठीक है गाइस। इसमें आपको क्या क्या मिलेगा, SSC एलीट, जिसके अंदर SSC के सारे एग्जाम के आपको जो मॉक टेस्ट है शीतल कोड यूज़ करने के बाद सिर्फ 384 में, तीन सौ चौरासी रुपये में मिल जाएंगे। जबकि जो आपका SSC सुपर एलीट, जिसमें SSC से रिलेटेड सारे एग्जाम का वीडियो, सारे एग्जाम के लाइव क्लासेस प्लस सारे कोर्सेज, जितने भी एग्जाम है सीपीओ, सीजीएल वगैरह सब कुछ, और उनके मॉक टेस्ट ये मिलेंगे आपको 769 में, 6 महीनों के लिए 769 में मिलने वाले हैं, 760 रुपये में। SSC प्लस Railway लोगे तो उसके मॉक टेस्ट अगर खाली चाहिए तो चार सौ उनतीस रुपये में मिल जाएंगे। और SSC और Railway के इन सभी SSC और Railway जो भी एग्जाम कंडक्ट करा रहे हैं उन सबकी क्लासेस, उन सबके मॉक टेस्ट वो मिल जाएंगे आपको यहाँ पर एक सौ, अ, निन्यानवे, एक हज़ार निन्यानवे रुपये में, यानी कि आपको ग्यारह सौ रुपये में ये सारा कुछ जो है शीतल कोड यूज़ करने पर मिल जाएगा, ठीक है।
चलो अब शुरू करते हैं आज का सेशन गाइस। सबसे पहले यहाँ पर इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके क्या रहे, इकोनॉमी से रिलेटेड, आपकी अर्थव्यवस्था से रिलेटेड देखते हैं। यहाँ पर पहला Current Affairs का न्यूज़ क्या कहता है, इंडिया की जीडीपी जो है फर्स्ट क्वार्टर में करंट फिस्कल ग्रोज एट 13.5%, तेरह साढ़े तेरह प्रतिशत से इंडिया का जो जीडीपी है, सकल घरेलू उत्पाद, वो यहाँ पर पहला क्वार्टर, पहला क्वार्टर कब पड़ता है, अप्रैल से लेके मैम ये जून तक पड़ता है। तो यहाँ पर इस क्वार्टर के अंदर यहाँ पर कितना इंक्रीज हुआ इन तीन महीने में, जो हमारा सकल घरेलू उत्पाद है वो साढ़े तेरह प्रतिशत यहाँ पर इंक्रीज हुआ, जो एक साल के अंदर सबसे ज़्यादा बड़ी दर है इंक्रीज की, ग्रोथ की, विकास की। एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री और फिशिंग सेक्टर को अगर अलग-अलग से हर एक सेक्टर को देखें तो एग्रीकल्चर, कृषि क्षेत्र और जो आपका मत्स्य पालन और जो वानिकी क्षेत्र है ये 4.5%, साढ़े चार प्रतिशत से इसमें बढ़ोतरी देखी गई, जबकि उत्पादक क्षेत्र जो है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, इसके अंदर 4.8% की, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में यहाँ पर 16.8% की वृद्धि देखी गई। इंडिया यहाँ पर दूसरी न्यूज़ है कि इंडिया बना पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी दुनिया के अंदर। आईएमएफ ग्रोथ फोरकास्ट ने ये बताया। आईएमएफ है आपका इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ये अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसने ये बताया कि भारत जो है ये दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी अर्थव्यवस्था बनी है इस दुनिया के अंदर, और हमने यूके जो है यूनाइटेड किंगडम उसको पछाड़ दिया है और हम उससे आगे निकल आए हैं। लेकिन फिर भी हम यहाँ पर चार जो देश है बस उनसे पीछे हैं। एक है वो यूएस, एक है चाइना, तीसरे पे है जापान, चौथे पे है जर्मनी और पांचवें सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हमारी यानी कि भारत की है। अब यहाँ पर आते हैं आपकी national news. National news September month के अंदर क्या थी कि जो आईएनएस विक्रांत है, इंडिया का खुद में बनाया हुआ एयरक्राफ्ट कैरियर, यानी कि पहला ऐसा एयरक्राफ्ट कैरियर जिसको भारत के अंदर बनाया गया, मतलब हमने बाहर से किसी से नहीं बनवाया, खुद से बनाया है भारतीय लोगों ने। इसका नाम है आईएनएस विक्रांत। ये आपका पैंतालीस हजार टन का युद्धपोत है, यानी कि वॉरशिप है, जिसको बनाया गया था बीस हजार करोड़ की लागत पर। पीएम मोदी ने इसका नया नेवल एंसाइन जो है वो भी क्या किया है, मतलब इसके ऊपर जो नेवी का जो चिन्ह हुआ करता था जो झंडे के ऊपर, वो भी यहाँ पर नया किया है। पिछला जो सेंट जॉर्ज का चिन्ह हुआ करता था उसको रिप्लेस कर दिया गया। तो यहाँ से भारतीय जो नौसेना जो है और जो हमारा जितना भी समुद्री तट है उसकी जो भी विरासत है उसको यहाँ पर बेनिफिट मिलेगा। फिर यहाँ पर आती है दूसरी न्यूज़, रिलायंस इंडस्ट्री जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा इसने कार्बन फाइबर प्लांट जो है वो बनाया है। Carbon fibre plant Reliance industries ने जो बनाया, ये बनाया गया यहाँ पर राजस्थान हजीरा के गुजरात के अंदर। कहाँ पर बनाया? वर्ल्ड का सबसे बड़ा carbon fibre plant Hazira Gujarat के अंदर बनाया गया। इसके अंदर कैपेसिटी रखी गई कि बीस हज़ार एम टी पी ए यहाँ पर ये क्या कर सकता है, इतना कार्बन फाइबर जो है ये प्रोड्यूस कर सकता है। और यहाँ पर ऑयल टू केमिकल सेगमेंट के अंदर ओ टू सी जिसे कहा जाता है, उसके अंदर अब जो अंबानी की है रिलायंस इंडस्ट्रीज है ना, वो उसमें पिचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए लगाने वाली है, जहां से ऑयल का यूज़ करके क्या बनाएंगे ये लोग, केमिकल रसायन का निर्माण करेंगे। तीसरी यहाँ पर जो हमारी राष्ट्रीय न्यूज़ रही वो ये थी कि न्यू दिल्ली का जो राजपथ और सेंट्रल विस्टा लोन जो है उसको किसके नाम पर बदला जा रहा है या किसके नाम पर रखा जा रहा है, कर्तव्य पथ के नाम पर रखा जा रहा है। अब यहाँ पर हमारा जो ये राजपथ और सेंट्रल विस्टा लोन हुआ करते थे, इनको कर्तव्य पथ के नाम से जाना जाएगा। आपको पता है पहले राजपथ का नाम ब्रिटिश काल के अंदर क्या हुआ करता था, किंग्सवे, है ना, उसके बाद में इसका नाम राजपथ रख दिया गया। और ये जो नाम है इस रोड का, ये पीएम का, यहाँ पर हमारे जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं ना वो यहाँ पर रहते हैं, उनका रेजिडेंस यहाँ पर होता है किधर, रेस कोर्स रोड को, उसको भी बदल कर नाम क्या रखा गया, लोक कल्याण मार्ग, जहाँ पर आपके प्रधानमंत्री रहते हैं। रेस कोर्स रोड उसका पहले नाम हुआ करता था और नाम बदलकर लोक कल्याण मार्ग रखा गया। फिर यहाँ पर चौथी न्यूज़ है, ये कहती है कि special scheme, scheme for special assistant to states for capital investment, यानी कि जो भारतीय सरकार है उसने एक यहाँ पर नई स्पेशल आपकी स्कीम निकाली है, स्पेशल असिस्टेंट स्कीम निकाली है स्टेट्स के लिए for capital investment for 2022 to 2023 यहाँ पर क्या की गई है, ये निकाली गई है। इस स्कीम के तहत यहाँ पर क्या दिया जाएगा, फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट्स को यहाँ पर दिया जाएगा 50 साल के लिए। इनको क्या दिया जाएगा, इधर इंटरेस्ट फ्री लोन जो है वो यहाँ पर दिया जाएगा इनके सारे कैपिटल इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट के लिए। कैपिटल इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट क्या होते हैं गाइस, तो याद रखना कैपिटल इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट जो होते हैं ये ऐसे प्रोजेक्ट होते हैं जिसके ऊपर क्या करते हैं, जो आपकी आ, सरकार होती है, जो आपकी सरकार होती है वो कुछ एक ऐसे खर्चे करती है, ऐसे निवेश करती है जिससे किसी चीज़ का निर्माण किया जाता है जो आगे चलकर सरकार की संपत्ति बनता है। तो यहाँ पर सरकार ने कहा कि एक नई स्पेशल स्कीम लेके आएंगे जिससे यहाँ पर राज्य जो है उनको क्या मिले, सहायता मिल सके ऐसे खर्चों के लिए जो आगे चल के सरकार की इन राज्य सरकारों की संपत्ति के रूप में, जैसे कि ब्रिज बनवाते हैं या पुल बनवाते हैं, नेशनल हाईवे बनवाते हैं, तो इन पर से लोग गुजरते हैं, टोल वगैरह देते हैं, कुछ एक यहाँ पर फीस सरकार इनके ऊपर कलेक्ट करती है। तो अब इनको 50 साल तक का ब्याज मुक्त यहाँ पर ऋण दिया जाएगा ऐसे खर्चों के लिए जिससे संपत्ति क्या होने वाली है, बनने वाली है। नेक्स्ट इज यार, नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी Amazon setting up its first solar project. Amazon जो है अपना पहला सौर ऊर्जा का प्रोजेक्ट भारत के अंदर सोलर फार्म जो है ये लगाने वाला है। अब ये सोलर फार्म कहाँ पर लगा जाएगा, ये लगाया जाएगा आपका राजस्थान के नोआख गांव के अंदर। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि ये पहले तीन ऐसे सौर ऊर्जा के प्रोजेक्ट यहाँ पर शुरू करने वाले हैं राजस्थान के अंदर, जो टोटल 420 मेगावाट इनको बिजली जो है उसका उत्पादन करके देगा। 210 मेगावाट का जो प्रोजेक्ट है वो यहाँ पर बनाएगा रीन्यू पावर, ये एक गुड़गांव बेस्ड कंपनी है जो इसको बना के देगी। फिर 100 मेगावाट प्रोजेक्ट के लिए एक कंपनी है एम्प एनर्जी इंडिया करके, वो बना के देगी। और 110 मेगावाट का जो ये प्रोजेक्ट है ये दिया गया ब्रुकफील्ड रिन्यूएबल पार्टनर्स को यहाँ पर। फिर क्या आता है, फिर आता है आपका इधर ऑपरेशन मेघ चक्र। ऑपरेशन <coughs> ऑपरेशन मेघ चक्र जो है, सीबीआई ने यहाँ पर कुछ एक जगह पर 21 ऐसे स्टेट और यूटी हैं, ऐसे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ पर ऐसे 21 जगहों पर, ऐसे स्टेट और यूटी पर चाइल्ड अब्यूज मटेरियल के अगेंस्ट, जहाँ पर किसी भी बच्चे का शोषण हो रहा है उसके अगेंस्ट यहाँ पर मेघ चक्र ऑपरेशन शुरू किया गया। किसने शुरू करवाया? सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने शुरू कराया। कोड नेम दिया था मेघ चक्र। इंटरपोल की तरफ से इनको कुछ एक यहाँ पर एक्शन प्लान मिला जिसको इन्होंने सोचा कि इसको करते हैं, ठीक है। अब सुबोध कुमार जायसवाल जो है, सुबोध कुमार जायसवाल ये क्या है, सीबीआई के डायरेक्टर हैं। अब बात करते हैं स्पोर्ट्स न्यूज़ की। स्पोर्ट्स न्यूज़ में सबसे पहले आता है FIFA under 17 women world cup 2022। ये यहाँ पर किसने कहाँ पर होने वाला है, तो याद रखना जो FIFA under 17 women world cup जो है ये इंडिया के अंदर होने वाला है। इसकी यहाँ पर वीडियो असिस्टेंट रेफरी यूज़ किया जाएगा। मतलब कैसा रेफरी, जो वीडियो के थ्रू यहाँ पर क्या करेगा, उनकी हेल्प करेगा। तो टेक्नोलॉजी इस बार यहाँ पर आएगी जो अपना रोल प्ले करेगी डिफरेंट डिसीजंस लेने में। याद रखना अंडर 17 वुमेन वर्ल्ड कप जो इंडिया के अंदर होगा, ये तीसरा ऐसा फीफा महिलाओं का टूर्नामेंट है जिसमें ये जो वीएआर फैसिलिटी है, वीडियो असिस्टेंट रेफरी, इसको यूज़ किया जाएगा। और यहाँ पर पहले भी under 20 women world cup Costa Rica में जो हुआ था 2022 में, और FIFA women world cup France 2019 में भी यहाँ पर वीएआर यूज़ किया गया था। फिर यहाँ पर न्यूज़ आती है home minister Amit Shah launch thirty six national game anthem and mascot in Ahmedabad. यहाँ पर छत्तीसवें नंबर का नेशनल गेम हुआ, नेशनल गेम्स जो गुजरात के अंदर होते हैं, तो उसका यहाँ पर मैस्कॉट जो मुखौटा या जिसको बोलते हैं कि जो एक you know इनकी तरफ से एक एनिमल या कुछ एक ऐसी चीज़ होती है जिसको ये मैस्कॉट यहाँ पर करते हैं, तो इन्होंने इसको अनवेल किया। इन्होंने मैस्कॉट कौन सा बताया, तो मैस्कॉट का नाम था सवज। सवज एक क्या है, सवज एक शेर का बच्चा है, यानी कि कब। सवज किसको कहा जाता है, कब को कहा जाता है, गुजराती में कहा जाता है इसको, ठीक है। और ये जो है ये क्या है, लॉयन का बेबी है, ये मैस्कॉट है थर्टी सिक्स नेशनल गेम्स जो गो जो गुजरात के अंदर हुए, वो भी कितने शहरों में, छः शहरों के अंदर इसको कराया गया। जैसे कि आपका यहाँ पर अहमदाबाद है, ये भी इनमें से एक था जहाँ पर ये मैस्कॉट और एंथम रिलीज़ किया गया। जो आपके यहाँ पर ये छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल हुए, इनको सेलिब्रेट किया गया। एक तो ये सात साल बाद हो रहे थे, ऊपर से इसको उनतीस सितंबर से लेके बारह अक्टूबर तक इनका यहाँ पर कंडक्ट करवाया गया इनको। ये गेम्स जो हैं ये पिछली बार 2015 में कहाँ पर हुए थे? केरल के अंदर हुए थे, जिसके बाद में यहाँ पर अब ये इस साल कहाँ पर हुए हैं? गुजरात में। और अगले साल थर्टी सेवेंथ नेशनल गेम्स कहाँ पर होगा? तो याद रखना आंसर हो जाएगा गोवा। अब यहाँ पर नेक्स्ट न्यूज़ है स्पोर्ट्स से रिलेटेड। फुटबॉल के अंदर इंडिया ने नेपाल को हरा दिया चार जीरो के स्कोर से और क्या जीत लिया इन्होंने? South Asian Football Federation S A double F under seventeen championship title जो है कोलंबो में जहाँ पर हुआ ये उसको जीत लिया। तो यहाँ पर इंडिया ने किसको हराया? नेपाल को। कितने से? चार जीरो के स्कोर से। इंडिया की जो कैप्टन थी वनाल पेका गुएटे, इनको यहाँ पर सबसे कीमती खिलाड़ी कहा गया इस टूर्नामेंट का, जबकि यहाँ पर गोलकीपर साहिल जो रहे उनको बेस्ट गोलकीपर अवार्ड मिला। नेक्स्ट यहाँ पर है आपका विनेश फोगाट ने ब्रॉन्ज मेडल जीता यहाँ पर वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप जो कि सर्बिया के अंदर होती है और इसी के साथ ये पहली ऐसी भारतीय महिला रेसलर बनती है जो दो मेडल जीत चुकी है वर्ल्ड चैंपियनशिप के अंदर। अब इन्होंने क्या किया है, 53 केजी कैटेगरी के अंदर ब्रॉन्ज मेडल जीता। सर्बिया की जो कैपिटल है बेलग्रेड, वहाँ पर ये रेसलिंग चैंपियनशिप हुए थे वर्ल्ड नंबर के। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भी यहाँ पर ये गोल्ड मेडलिस्ट रही हैं। इन्होंने यूरोपियन चैंपियन जो है एमा मल मगरेन ऑफ स्वीडन, उनको इन्होंने हराया। इनका ये दूसरा ब्रॉन्ज मेडल था चैंपियनशिप में। पहले 2019 में भी ये ब्रॉन्ज मेडल जीत चुकी है वर्ल्ड चैंपियनशिप में और फिर अब 2022 में भी ये जीत चुकी है, इसलिए ये दो मेडल यहाँ पर जीत चुकी हैं bronze medal. Next is India to host maiden Moto GP race in 2023। Moto GP क्या होती है? Grand Prix, Formula One racing car जो होती है ना उसका कंपटीशन होता है। तो यहाँ पर Moto GP commercial right owner कौन है? दोरना और नोएडा बेस्ड एक रेस प्रमोटर है फेयर स्पीड स्पोर्ट्स नाम के। फेयर स्ट्रीट स्पोर्ट्स जो है ये एक कंपनी है जो नोएडा बेस्ड है और रेस प्रमोटर हैं ये लोग। ये एमओयू यहाँ पर साइन कर रहे हैं जिसमें टू व्हील रेसिंग इवेंट जो है इंडिया के अंदर अगले सात सालों में कराया जाएगा, यानी कि फार्मूला वन रेसिंग यहाँ पर अगले सात सालों में कंडक्ट कराने वाले हैं ये। बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट जो कि नोएडा उत्तर प्रदेश में पड़ता है, वहां पर ये मोटो जीपी रेस होगी, जो Formula One Indian Grand Prix का भी मैदान कहा जाता है। अक्सर जब भी इंडियन ग्रैंड प्रिक्स होती है तो वहीं पर कंडक्ट कराई जाती है। तो तीन सालों से कंडक्ट कराई जा रही है, 2011 से लेकर 2013 तक कंडक्ट कराई गई थी। फिर आती है अब आपकी स्कीम से रिलेटेड न्यूज़। तो सबसे पहला स्कीम से रिलेटेड क्या था कि जो आपकी वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट है डब्ल्यूसीडी, इसने सेलिब्रेट किया पांचवा राष्ट्रीय पोषण माह 2022 का। 1 सितंबर से लेकर 30 सितंबर तक जो आपका महिला और बाल विकास मंत्रालय है उसने राष्ट्रीय पोषण माह मनाया, यहाँ पर सेलिब्रेट इन्होंने किया। उसके अलावा आपको क्या ध्यान रखना है कि यहाँ पर अगर आपसे पूछेगा राष्ट्रीय पोषण सप्ताह कब से कब तक मनाया गया, तो 1 से लेके 7 सितंबर तक मनाया गया पोषण सप्ताह। तो यहाँ पर इस साल इसका जो थीम रखा गया है वो रखा गया है महिला और स्वास्थ्य।
बच्चा और शिक्षा, ये दो थीम है, महिला और उसका स्वास्थ्य पे ध्यान दो, फिर जब बच्चा हो जाए तो उस बच्चे और उसकी शिक्षा पे ध्यान दो। पांचवा जो ये राष्ट्रीय पोषण माह हुआ, इसका काम क्या था? जन आंदोलन को जन भागीदारी में बदलना, ताकि लोग यहाँ पर पार्टिसिपेट करें, भागीदारी रखें। दूसरी न्यूज़, कैबिनेट ने अप्रूव किया सत्ताईस हजार करोड़ की scheme for setting up of over 4500 PM Shri school. तो यहाँ पर कैबिनेट ने कहा कि सत्ताईस हजार करोड़ की स्कीम इन्होंने लॉन्च की, जिसमें ये चार चौदह हजार पाँच सौ स्कूलों के अंदर, कैसे PM Shri school, Shri school यहाँ पर क्या है, ये है PM school for rising India, ऐसे स्कूल जो भारत के उत्थान के लिए बहुत सहायता करेंगे। तो सत्ताईस हज़ार तीन सौ साठ करोड़ की ये स्कीम जो है ये चौदह हज़ार पाँच सौ स्कूलों के अंदर इसको लॉन्च किया गया। और यहाँ पर केंद्र विद्यालय, नवोदय विद्यालय जो है, उसके अलावा जो भी ऐसे राज्य सरकार या लोकल बॉडीज़ के द्वारा चलाए हुए स्कूल जो है, किसी भी सरकार ने जो चलाए, उन सभी को यहाँ पर मजबूत किया जाएगा और उनको अच्छी शिक्षा यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। नेक्स्ट है यहाँ पर पीएम मत्स्य संपदा योजना ने अपने दो साल पूरे किए और ये 68 लाख एम्प्लॉयमेंट देने वाले हैं by the end of 2024 to 2025, 2024 से 2025 के एंड तक। मत्स्य संपदा योजना जिसने अपने दो साल पूरे किए हैं, ये कह रहे हैं कि जब 2025 खत्म होगा ना, तब तक हम यहाँ पर सिक्सटी एट लाख यहाँ पर लोगों को नौकरी दे देंगे। मत्स्य संपदा योजना क्या है? प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, इसकी ये सेकेंड एनिवर्सरी थी। अब यहाँ पर फिशरी सेक्टर जो है हमने देखा उसने अभी क्या कितना ग्रोथ लिया है। 2020 से अगर 2022 में हम कंपेयर करें और उसका यहाँ पर देखें कि कितना प्रतिशत यहाँ पर वृद्धि हुई है इस क्षेत्र के अंदर जीडीपी की, तो 14.3% हुई है पिछले दो सालों के अंदर। गवर्नमेंट जो है उसने यहाँ पर बोला कि गरीब कल्याण अन्न योजना जो है उसको तीन साल के लिए ये आगे बढ़ा रहे हैं, यानी कि तीन महीने के लिए आगे बढ़ा रहे हैं, यानी कि और तीन महीने तक यहाँ पर गरीबों को अन्न दिया जाएगा गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत। अब कितना अन्न देते हैं, तो इस स्कीम के तहत यहाँ पर ये पाँच के जी राशन, पाँच किलो राशन हर एक व्यक्ति को देते हैं हर महीने। इन्होंने बोला अगले आने वाले तीन महीने तक ये ऐसे ही चलता रहेगा, क्योंकि तीस सितंबर को ये ख़त्म होना था। फिर उन्होंने बोला कोई बात नहीं, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर तक और चला देते हैं इसको, जिसकी वजह से यहाँ पर जो सरकार है, जो हमारी केंद्रीय सरकार है, उसने अभी तक इस पर पौने चार लाख करोड़ रुपए ऑलरेडी खर्चा कर दिया है यहाँ पर। फिर आती है न्यूज़ अपॉइंटमेंट और रेजिग्नेशन की, किसका अपॉइंटमेंट हुआ, किसने रिजाइन किया। तो गवर्नमेंट ने यहाँ पर नियुक्त किया थॉमस एम देवासिया को Insurance regulatory and development authority of India. तो यहाँ पर थॉमस एम देवासिया जो हैं एक सीनियर एग्जीक्यूटिव हैं प्राइवेट सेक्टर में, इनको यहाँ पर क्या बनाया गया है इरडाई के अंदर। इरडाई जो इंश्योरेंस सेक्टर है, बीमा क्षेत्र को देखता है, उसका इनको मेंबर बनाया गया है, नॉन लाइफ मेंबर अपॉइंट किया गया है, ये आपको याद रखना है। थॉमस एम देवासिया जो हैं ये पहले यहाँ पर मार्श इंश्योरेंस ब्रोकर्स इंडिया के साथ में, जो कि कोची केरला में पड़ती है, उसके साथ में ये टेक्निकल एक्सपर्ट की तरह काम कर रहे थे। नेक्स्ट है इधर Angola's Joao Lourenco take oath as the second term as president. तो यहाँ पर दूसरी बार अंगोला के जो राष्ट्रपति हैं वो दूसरी बार कौन बने हैं, जाओ लोरेंको बने हैं। तो जाओ अंगोला में जाके दोबारा से राष्ट्रपति की तरह काम करो, तो ये चीज़ यहाँ पर ये बोल रहा है। अंगोला की यहाँ पर करेंसी क्या है, अंगोलियन कवांजा, और कैपिटल है इसकी लुआंडा। नेक्स्ट यहाँ पर है आपका former India hockey captain Dilip Tirkey जो हैं, इनको यहाँ पर प्रेसिडेंट बना दिया गया है हॉकी की तरफ से। यहाँ पर दिलीप तिर्की जो हैं, पहले ये हॉकी कैप्टन भी रह चुके हैं, गोल्ड मेडल विनिंग टीम का ये पार्ट भी थे 1998 का, जब एशियन गेम्स हुआ था और भारत गोल्ड जीत के लाया था, तो उस टीम में भी ये प्रेजेंट थे। इनको यहाँ पर हॉकी इंडिया का अध्यक्ष बना दिया गया। ऐसा पहली बार हुआ कि कोई एक ऐसा खिलाड़ी या ओलंपियन इस टाइप की ये सबसे बड़ी जो हॉकी की जो संस्था है इसको चलाएगा। इन्होंने भारत को ओलंपिक गेम्स में एटलांटा के अंदर 1996 में प्रतिनिधित्व किया, सिडनी में 2000 में, एथेंस में 2004 में, जबकि गोल्ड मेडल जीत के कब लाए थे, 1998 में जीत के लाए थे। Next is NPCI reappoints Dilip Asbe as MD and CEO for five years. NPCI ने दिलीप असबे जो है उसको एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया है, अगले पाँच सालों के लिए यहाँ पर वापस से इनको बना दिया गया है as MD and CEO. Next is Italy gets its first PM female PM as Giorgia Meloni. Italy के अंदर पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है जिनका नाम क्या है, जियोर्जिया मेलोनी है, जिनको यहाँ पर जीत हासिल मिली है। तो किसकी जीत हुई, जियोर्जिया की जीत हुई। जियोर्जिया जो है ये ब्रदर्स ऑफ इटली पार्टी की लीडर हैं। चौदह साल की उम्र से ये यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टीज इन्होंने ज्वाइन कर ली थी, पॉलिटिक्स में ये आ गई थी, और इन्होंने ब्रदर्स ऑफ इटली नाम की एक आंदोलन, एक मूवमेंट यहाँ पर शुरू किया था जिससे काफ़ी फेमस हुई। अब जियोर्जिया मेलोनी बनी है पहली महिला प्रधानमंत्री ऑफ इटली। नेक्स्ट है यहाँ पर Saudi crown prince Mohammed bin Salman appointed prime minister. Saudi crown prince राजकुमार जो है यहाँ पर प्रिंस जो है मोहम्मद बिन सलमान, इन्होंने अपने पिता को रिप्लेस कर दिया है किंग सलमान को एज प्रधानमंत्री। तो यहाँ पर मोहम्मद के जो भाई हैं प्रिंस खालिद, वो बने हैं यहाँ पर डेप्यूटी डिफेंस मिनिस्टर, और डेप्यूटी डिफेंस मिनिस्टर से वो वापस से क्या बना दिए गए हैं, डेप्यूटी से अब वो डिफेंस मिनिस्टर बना दिए गए हैं। प्रिंस मोहम्मद जो है ये पहले डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर थे और अब ये क्या बन गए हैं, प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। प्रमोशन हो गया इन सबका।
फिर आती है awards related news. Loknayak foundation Sahitya Puraskar awarded to Tanikella Bharani. Tanikella Bharani को मिला लोकनायक फाउंडेशन साहित्य पुरस्कार, ठीक है। अब ये तेलुगु एक्टर और ऑथर हैं तनिके भरानी, जिन्होंने यहाँ पर जिनको इंट्रोड्यूस किया गया हर साल साहित्य पुरस्कार जो दिया जाता है लोकनायक बेसिस पर। ये अठारहवां लोकनायक बेसिस अवार्ड भी था जो कहाँ पर दिया गया, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में। फिर दूसरा, दूसरी अवार्ड न्यूज़ क्या है, एमी अवार्ड 2022 के दिए गए, जिसमें जेंडिया जो है उसको बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड मिला और स्क्विड गेम के जो ली जंग जाए हैं उनको यहाँ पर हो, अ, बेस्ट एक्टर ट्रॉफी मिला। तो बेस्ट एक्टर कौन रहे, ली जंग जाए टेक्स। तो जो अपनी जंग में जाए वही takes home what, best actor trophy. और जेंडेया कौन है, जेंडेया इतनी खतरनाक है कि अगर उस किसी ने उन पर दया नहीं दिखाई तो वो सबको जहर दे देंगी। तो जेंडेया जो है बेस्ट एक्ट्रेस यहाँ पर बनी। दो यहाँ पर ट्रिक बहुत ही खतरनाक थी, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर एमी अवार्ड जो है वो दिए गए टेलीविज़न एकेडमी में, और ये कौन से नंबर के अवार्ड थे, सेवेंटी फोर्थ एमी अवार्ड थे, ठीक है। चौहत्तर नब्बे नंबर के एमी अवार्ड थे जो यहाँ पर क्या किया गया, जिनको दिया गया। वाइट लोटस जो है इसको यहाँ पर सबसे ज़्यादा अवार्ड मिले इस बार एमी अवार्ड के तहत। वाइट लोटस को सबसे ज़्यादा अवार्ड जो है वो दिए गए हैं। और यहाँ पर यूफोरिया, स्क्विड गेम जो है ये दोनों के दोनों सेकंड हाईएस्ट अवार्ड्स इनको मिले, छः छः इनको अवार्ड मिले, जबकि जो आपका द वाइट लोटस है उसको दस टोटल अवार्ड मिले। फिर आते हैं industrialist Swati Piramal awarded to top French honour. Swati Piramal को सबसे बड़ा फ्रेंच ऑनर्स फ्रेंच सम्मान मिला, chevalier la de la Legion honour known as knight of the Legion of honour. ये फ्रेंच सिविलियन अवार्ड सबसे बड़ा है जो यहाँ पर पिरामल का जो भी कंट्रीब्यूशन रहा है बिजनेस के फील्ड में, इन कंट्रीज़ के भी फील्ड में। और स्वाति पीरामल को पहले यहाँ पर पद्मश्री भी मिल चुका है 2012 में। फिर यहाँ पर आता है आपका Gates Foundation honours four leaders with 2022 goalkeeper global award. India की राधिका बत्रा, ज़हरा जोया ऑफ अफगानिस्तान, वनेक, वनेसा नकाटे ऑफ युगांडा और ईयू की चीफ है उर्सुला वॉन देर लेयन। इन सभी को Bill and Melinda Gates Foundation जो है उन्होंने इनके काम के लिए दिया है इनको United Nation Sustainable Development Goals, ठीक है। इंडिया की राधिका बत्रा, ज़ारा जोया कहाँ से हैं, ये अफगानिस्तान से हैं, वनेसा नकाटे युगांडा से हैं। ये अभी यहाँ पर क्या बनाई गई हैं, गुडविल एम्बेसडर भी बनाई गई हैं और ईयू की चीफ, यूरोपियन यूनियन की चीफ उर्सला को भी दिया गया। नेक्स्ट न्यूज़ है यहाँ पर author poet Meena Kandasamy wins German PEN award. Meena Kandasamy जो है इनको जर्मन पेन अवार्ड जो है वो दिया गया यहाँ पर।
ये पेन सेंटर जो कि जर्मनी में पड़ता है उन्होंने ये दिया। ये अवार्ड दिया जाता है कंदासमी के ऑनर में, जिन्होंने यहाँ पर जो विक्टिमाइज राइटर हैं उनके राइट्स के लिए यहाँ पर आवाज़ उठाई थी। तो मीना कंदासमी को मिला जर्मन पेन अवार्ड। फिर आता है आपका केरला। केरला को अवार्ड मिला बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट फॉर प्रधानमंत्री आयुष्मान आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। तो केरल इसमें सबसे अच्छा टॉप परफॉर्मिंग यहाँ पर क्या रहा, ये स्टेट रहा जिसने बेस्ट परफॉर्म किया। इसको क्या मिला, यूनियन हेल्थ मिनिस्टर ने यहाँ पर आयुष्मान उत्कृष्टता पुरस्कार यहाँ पर बांटे, आयुष्मान एक्सेलेंस अवार्ड 2022 के लिए बांटे। टू परफॉर्मिंग स्टेट और यूटी, यहाँ पर क्या टॉप परफॉर्मिंग स्टेट और यूटीज़ के बीच में इसको बांटा गया। टॉप परफॉर्मिंग डिस्ट्रिक्ट कौन सी रही, वो थी पार्वतीपुरम, आंध्र प्रदेश में पड़ती है। Top performing government facility district hospital Dharwad Karnataka. Next India origin की सुएला ब्रेवरमैन जो है ये इनको मिलता है <coughs> क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय अवार्ड। तो ये ना भारतीय मूल की हैं लेकिन ब्रिटिशर हैं, होम सेक्रेटरी यहाँ पर थी सुएला ब्रेवरमैन। इनको यहाँ पर पहला ऐसा Queen Elizabeth second women of the year award मिला। बाईस बयालीस साल की बैरिस्टर हैं ये, जिनको यहाँ पर कैबिनेट में पीएम लिज ट्रस ने अपॉइंट किया था। फिर इनके एंटी एंटी इंडियन मार्क की वजह से सुएला ब्रेवरमैन ब्रेवरमैन को हटा दिया गया कि ये भारत विरोधी बयान इन्होंने दिया, इनको इस्तीफा देना पड़ा। लिज ट्रस की सरकार गिर गई और उसके बाद में अब नए यहाँ पर यूके के कौन प्रधानमंत्री बने हैं, वो हैं ऋषि सुनक और वो भी इंडियन ओरिजिन के हैं। Women right activist Srishti Bakshi wins change maker award at UNSDG action awards. जो विमेन राइट एक्टिविस्ट हैं यानी कि महिलाओं के अधिकार के लिए लड़ती है सृष्टि बख्शी, इनको मिला है change maker award UN sustainable development goals action awards के तहत। उत्तराखंड को यहाँ पर अवार्ड दिया गया for adventure tourism and all round development of tourism. Adventure tourism भी यहाँ पर सबसे ज़्यादा है, बेस्ट है, और ये ओवरऑल जो ऑल राउंड ऑफ डेवलपमेंट है टूरिज्म का वो भी उत्तराखंड के अंदर सबसे अच्छा है। ये अवार्ड दिए गए नेशनल टूरिज्म डे के तहत। नेशनल टूरिज्म डे कब मनाया जाता है? 27 सितंबर को मनाया जाता है और 2018 से 2019 के बीच का बीच का जो परफॉर्मेंस था उसके हिसाब से ये दिए गए। दिए किसने ये? जो आपके यूनियन जो वाइस प्रेसिडेंट है जगदीप धनखड़, उन्होंने दिया, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी बैंक्स एंड रिपोर्ट से related. LIC out of top 10 most valued firms replaced by Bajaj Finance and Adani Transmission. तो LIC यहाँ पर 10 मोस्ट वैल्यूड कंपनीज में से एक रहा मार्केट कैपिटलाइजेशन के तहत, और इसने यहाँ पर आ, किसको रिप्लेस कर दिया? बजाज फाइनेंस और अडानी ट्रांसमिशन को भी रिप्लेस कर दिया। LIC जो है अब ये ग्यारहवें नंबर पे यहाँ पर आता है, ये याद रखना आपको। और जो top ten most valued firms है इंडिया की, उसमें कौन कौन है? Reliance industry, TCS, HDFC bank, Infosys, HUL Hindustan Unilever, ICICI bank, SBI bank, HDFC, Bajaj finance and Adani transmission. यानी कि एलआईसी जो है यहाँ पर क्या हो चुका है, यहाँ पर इससे आउट हो चुका है। किसने रिप्लेस कर दिया इसको? बजाज फाइनेंस और अडानी ट्रांसमिशन जो है उसने क्या कर दिया, यहाँ पर रिप्लेस कर दिया। आई थिंक मैंने शायद उल्टा बोल दिया था, कोई बात नहीं, इसको करेक्ट कर लेना कि एलआईसी अब दसवें की जगह ग्यारहवें पे हो चुकी है, क्योंकि बजाज फाइनेंस और अदानी ट्रांसमिशन जो है ये टॉप टेन के अंदर आ गई है, तो एलआईसी अब ग्यारहवें नंबर पे चली गई है, टॉप टेन में नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पर है Padma Padmaja Naidu Himalayan zoological park Darjeeling के अंदर, इसको बेस्ट जू बोला गया भारत के अंदर। ठीक है, ये किधर पड़ता है? ये पड़ता है आपका वेस्ट बंगाल के दार्जिलिंग जगह पर। जबकि कोलकाता का जो अलीपुर जूलॉजिकल गार्डन है इसको यहाँ पर चौथा स्थान मिला। सेंट्रल जू अथॉरिटी ने यहाँ पर एक रैंकिंग लिस्ट निकाली जिसमें इन्होंने बोला अनारिगनार जूलॉजिकल पार्क चेन्नई का सेकेंड पोजीशन पे रहा और श्री चमराजेंद्र जूलॉजिकल गार्डन कर्नाटक का थर्ड यहाँ पर रहा। रेड पांडा जो है यहाँ पर ये सबसे ज़्यादा फेमस माना जाता है आपका Padmaja Naidu Himalayan zoological park में। नेक्स्ट इधर annual report on environment sustainability 2020 से 21 का यहाँ पर रिलीज हुआ, जिसमें यहाँ पर आपके जो रेलवे मिनिस्टर हैं अश्विनी वैष्णव, इन्होंने एनुअल रिपोर्ट निकाला एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी 2020 से 2021 के लिए। यहाँ पे रेलवे के एफर्ट जो नेट जीरो कार्बन एमिशन की कार्बन सबसे कम यहाँ पर हम रिलीज करें वो सब बताया गया। अब आती है बारी इंपॉर्टेंट डेज की, तो इंपॉर्टेंट डेज में teachers day, national teachers day Bharat के अंदर मनाया गया पाँच सितंबर को, जो हमारे डॉक्टर एस राधाकृष्णन, सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो हमारे पहले उपराष्ट्रपति भी थे, उनकी बर्थ एनिवर्सरी पर बनाया गया। कब से कब ये रहे उपराष्ट्रपति या प्रेसिडेंट ये कब बनते हैं? तो देखो जब सब स्टार्टिंग में सरकार आती है 1951 के अंदर तब ये वाइस प्रेसिडेंट बनते हैं और 1962 से लेके 67 तक ये राष्ट्रपति बन जाते हैं और ये बनते हैं दूसरे राष्ट्रपति भारत के आफ्टर जवाहरलाल सॉरी <coughs> आफ्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, तो यहाँ पर इसीलिए भारत के अंदर क्या मनाया जाता है, पाँच सितंबर को नेशनल टीचर्स डे। और जो आपका वर्ल्ड लेवल पर टीचर्स डे मनाया जाता है ये जस्ट एक महीने बाद यानी कि पाँच अक्टूबर को मनाया जाता है। फिर यहाँ पर पाँच सितंबर को विश्व स्तर पर इंटरनेशनल डे ऑफ चैरिटी भी मनाया जाता है। ठीक है, तो जब हम यहाँ पर टीचर्स डे मनाते हैं ये लोग अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चैरिटी दिवस मनाते हैं। यूएन ने इसको 2012 में क्या किया था, शुरू किया था। नेक्स्ट यहाँ पर है international day of clean air for blue skies, ये कब मनाया गया? तो ये आपका सात सितंबर को यहाँ पर मनाया गया। तो आपका यहाँ पर थर्ड क्या मनाया जाता है, थर्ड यहाँ पर international day of clean air for blue skies, ये सात सितंबर को बनाया गया। थीम रखा गया द एयर वी शेयर, यानी कि जो एयर, जो हवा हम शेयर कर रहे हैं उसके ऊपर कि वो अच्छी होनी चाहिए, ढंग की होनी चाहिए। 26 नवंबर 2019 में सेकंड कमेटी हुई थी, 74 सेशन जो हुआ था यूनाइटेड नेशन का, जहां पर इन्होंने ये रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया था, स्वीकार किया था कि ये 2020 से 7 सितंबर को क्या मनाएंगे, international day of clean air for blue sky, कि हवा साफ रहे, क्लीन रहे, ताकि स्काई जो है वो हमें नीला दिखे। इंटरनेशनल लिटरेसी डे यानी कि अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है, 8 सितंबर को ये मनाया जाता है। 1967 से इसको मनाया जा रहा है साक्षरता के बारे में जागरूकता देने के लिए। फिर आता है वर्ल्ड फिजियोथेरेपी डे, ये 8 सितंबर को मनाया जा रहा है कि पहले तो जागरूकता दी शिक्षा साक्षरता के रिगार्डिंग, साक्षरता के बाद में फिजियोथेरेपी का बोला। 1996 से 8 सितंबर को वर्ल्ड फिजियोथेरेपी पीटी डे मनाया जाता है। 1951 में वर्ल्ड फिजियोथेरेपी जो थी उसकी फाउंडेशन हुई थी, उसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। <coughs> इस साल 2022 में ये किसके ऊपर फोकस करने वाला है, ओस्टियो आर्थराइटिस के ऊपर, जो जोड़ों में दर्द होता है ना उसके ऊपर, जो स्पेशली बुढ़ापे के अंदर होता है उस पर ये फोकस करेंगे। Next is international day to protect education from attack, अंतर्राष्ट्रीय दिवस से शिक्षा को बताने बचाने के लिए किससे, अटैक से, 9 सितंबर को मनाया जाता है। 2020 में यूएन जनरल असेंबली हुई थी, तब उसने ये डिसीजन लिया था इस टाइप का कोई डे जो है मनाया जाएगा, जहाँ पर बहुत सारे जो लोग, बच्चे स्पेशली जो रहते हैं उनको ऐसे किसी एक विवाद से बचाया जा, जा सके, कोई अटैक होता है कुछ भी होता है तो कोई वॉर में से इनको बचाया जा सके। नेक्स्ट यहाँ पर वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे, ये हर साल 10 सितंबर को मनाया जाता है और इसको कौन मनाता है, international association for suicide prevention IASP इसको मनाता है और WHO इसको स्पॉन्सर करता है। इस साल इसका जो थीम रखा गया वो था क्रिएटिंग होप थ्रू एक्शन, यानी कि हम यहाँ पर होप क्रिएट करेंगे किसके थ्रू, एक्शन के थ्रू। फिर आता है आपका United Nations day for South South cooperation, जो आपका 12 सितंबर को मनाया गया। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो चाहो, चाहो तो छोड़ सकते हो। 15 सितंबर को इंटरनेशनल डे ऑफ डेमोक्रेसी, अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रख लेना। आर्टिकल 19 जो है वो क्या कहता है, universal declaration of human rights की यहाँ पर सभी लोगों को अपना अभिव्यक्ति बोलने का अधिकार है। ये फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स हमारे किस में बोला गया, संविधान के अंदर की हमारा मौलिक अधिकार है। आर्टिकल 19 अनुच्छेद 19 के तहत हमें बोलने का, अभिव्यक्ति करने का पूर्ण स्वतंत्रता है। Next is world lymphoma awareness day, ये भी 15 सितंबर को मनाया जाता है डेमोक्रेसी डे के साथ में।
वर्ल्ड लिम्फोमा अवेयरनेस डे जो है ये 15 सितंबर को मनाया जाता है, ताकि यहाँ पर लिम्फेटिक सिस्टम जो है, जो आपके लिम्फ्स वगैरह होते हैं ना इस टाइप के, इनके अंदर कोई कैंसर हो तो उसको एजुकेट करने के लिए लिम्फेटिक सिस्टम, जो आपकी लिम्फ नोड्स वगैरह होती हैं, जो आपकी नसों के उधर लिम्फ नोड्स होती हैं ना, जो आपके मसल्स को कनेक्ट करती है, spleen, thymus gland, bone marrow, इन सभी से रिलेटेड ये लिम्फोमा जो है ये एक ब्लड कैंसर होता है, जहाँ पर वाइट ब्लड सेल्स जो हैं वो मेलफंक्शन कर जाते हैं, ढंग से काम नहीं करते हैं, जिसको लिम्फोसाइट भी कहा जाता है वाइल्ड ब्लड सेल्स को। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका international day for the prevention of ozone layer कब मनाया जाता है? ओजोन डे मनाया जाता है 16 सितंबर को मनाया जाता है। 1987 में पहली बार जब यहाँ पर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आया था ओजोन लेयर के डिप्लीशन के मुद्दे को रेज करते हुए, तो इसको मनाया गया। इस साल इसका थीम रखा UNEP, United Nation Environment Programme ने, global cooperation protecting life on earth. फिर इसके अलावा यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय एनएफटी दिवस यानी कि नॉन फंजिबल टोकन दिवस 20 सितंबर को मनाया गया। इसको क्रिप्टो कम्युनिटी दिवस भी कहते हैं, ठीक है। ये क्रिप्टो कम्युनिटी ने बनाया है। फंजिबल टोकन्स मतलब digital currency, crypto currency, bitcoins वगैरह तो आपने नाम सुना ही होगा। नेक्स्ट है यहाँ पर international day of sign language, 23 September को यह सेलिब्रेट किया जाता है। फार्मासिस्ट डे 25 सितंबर को इसको सेलिब्रेट किया जाता है यहाँ पर। और इस साल इन्होंने थीम रखा pharmacy united in action for a healthier world. ये थीम था वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे का जो 25 सितंबर को मनाया जाता है। 25 सितंबर को भारत के अंदर अंत्योदय दिवस भी मनाया जाता है। 25 सितंबर को किसकी बर्थ एनिवर्सरी पर? दीनदयाल उपाध्याय जी की जयंती पर ये मनाया जाता है, जहाँ पर 2014 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने डेडिकेट किया था और हर साल 2015 से 25 सितंबर को ये मनाया जाने लगा। इनके नाम पर एक योजना भी शुरू की गई है, आजीविका स्किल योजना, जो कि नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के तहत आती थी। उस आजीविका योजना का नाम बदलकर दीनदयाल अंत्योदय योजना रख दिया गया नवंबर 2015 में। नेक्स्ट है आपका वर्ल्ड लंग डे 2022 का, ये 25 सितंबर को मनाया गया, जहां पर लंग्स की हेल्थ और उसके बारे में लोगों के बीच में जागरूकता फैलाई गई। फिर बात आती है वर्ल्ड लंग डे का थीम क्या रहा, lung health for all. International day for total elimination of nuclear weapons, ये 26 सितंबर को यहाँ पर बनाया जाता है। पहली बार यूएन जनरल असेंबली ने 2009 में इसके रिगार्डिंग 29 अगस्त को डिक्लेयर किया था कि न्यूक्लियर टेस्ट का इंटरनेशनल डे बनाएंगे, लेकिन 2013 में यूएनजीए ने अपना ये फैसला बदलकर सितंबर 26 रख दिया गया कि यहाँ पर टोटल एलिमिनेट कर देंगे हम क्या, न्यूक्लियर वेपन्स को। नेक्स्ट यहाँ पर है आपका world environment health day. Environment health day <coughs> यानी कि पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कब मनाया जाता है? अगेन 26 सितंबर को ये मनाया जाता है। सबसे पहली बार 26 सितंबर 2011 में इसको यहाँ पर एक मीटिंग हुई थी इंडोनेशिया के अंदर, जिसके बाद ये डिसाइड हुआ था कि इसको शुरू किया जाएगा। फिर यहाँ पर आपको याद रखना है इस साल का थीम क्या रहा, strengthening environment health system for implementation of sustainable development goal, कि जो भी आपके सतत विकास जो गोल्स हैं, मुद्दे हैं, इनको उद्देश्यों को कैसे पूरा करेंगे आप, अगर आप इन्वायरमेंट जो पर्यावरण का स्वास्थ्य अच्छा रख पाते हैं तो। फिर यहाँ पर मनाया गया वर्ल्ड टूरिज्म डे 27 सितंबर को, विश्व पर्यटन दिवस। और अगर आपसे पूछेगा नेशनल टूरिज्म डे कब मनाया जाता है भारत के अंदर, तो 25 जनवरी को मनाया जाता है, जिस दिन हम नेशनल वोटर्स डे भी मनाते हैं, क्योंकि उस दिन इलेक्शन कमीशन जो है वो यहाँ पर क्या आया था, लागू हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पर है इंटरनेशनल, और इसका टूरिज्म डे का इस बार थीम देख लेना, रीथिंकिंग टूरिज्म है। क्या है theme? Rethinking tourism. World tourism day start कब हुआ था? 1979 में इसको शुरू किया गया था। फिर आता है international day for universal access to information 28 September को। 28 सितंबर को वर्ल्ड रैबीज डे, ये इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड रैबीज डे कब मनाया जाता है? 28 सितंबर को। इस साल का इसका थीम क्या रहा? वन हेल्थ जीरो डेथ, यानी कि एक हेल्थ है और जीरो डेथ रहे। World first rabies world rabies day जो है ये 2007 में मनाया गया था। फिर नेक्स्ट आता है international day of awareness on food loss and waste reduction 29 September को मनाया जाता है। वर्ल्ड मैरीटाइम डे 29 सितंबर को मनाया जाता है। आपका विश्व में जो मैरीटाइम दिवस ये वैसे तो मनाया जाता है last Thursday of every September, हर सितंबर का जो आखिरी वीरवार होता है उसको मनाया जाता है, और इस बार ये आखिरी वीरवार का पड़ा 29 सितंबर को पड़ा, इसलिए ये 29 सितंबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड मैरीटाइम डे का थीम रहा new technologies for greener shipping. इसके अलावा आपका इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे 30 सितंबर को मनाया जाता है। 2017 में इसके रिगार्डिंग सबसे पहली बार रेजोल्यूशन पास हुआ था यूएन जनरल असेंबली के अंदर। थीम क्या रहा? थीम रहा अ वर्ल्ड विदाउट बैरियर्स। अब आती है science and technology news. India की पहली वैक्सीन सर्वाइकल कैंसर के अगेंस्ट किस नाम से आई? सर्वावैक के नाम से आई। जितेंद्र सिंह ने इसको क्या किया? लॉन्च किया। फिर इसके अलावा दूसरी न्यूज़ थी, इंडियन railways ने मेघदूत मशीन जो है मुंबई स्टेशन में लगाई। दादर, थाने और जो बाकी मुंबई के आसपास वाले एरिया हैं मेघदूत मशीनें लगाई। मेघदूत मशीनें वो हैं जो आपके ना वातावरण से जो नमी है, मॉइस्चर है, उसका यूज़ करके क्या बनाती है, पानी का फॉर्मेशन करती है। नेक्स्ट है आपका नासा जो है उसने पहला डायरेक्ट इमेज लिया हमारे एक्सोप्लैनेट का, जो हमारे सोलर सिस्टम, हमारे सौरमंडल से बाहर का जो एक्सोप्लैनेट है, बाहरी जो दृश्य है, जो बाहरी दुनिया है, उसका पहला ऐसा डायरेक्ट इमेज जो है यहाँ पर लिया गया। ये एक्सोप्लैनेट जो है ये 6 से 12 गुना ज़्यादा बड़ा है जुपिटर के मास से। इस एक्सोप्लैनेट का नाम क्या दिया गया? H I P six fifty four two six B इसका नाम दिया गया। ये एक बड़ा गैस से भरा हुआ बिना किसी पत्थर का सरफेस वाला ये एक प्लैनेट है जहाँ पर you know और ये हैबिटेबल भी नहीं है, यहाँ पर रहा भी नहीं जा सकता क्योंकि ना तो यहाँ पर रॉक्स प्रेजेंट है, ना यहाँ पर चट्टाने हैं, ना यहाँ पर आ, कोई और चीज़ है, सिर्फ गैस ही गैस भरी हुई है। इंडिया का पहला ऐसा नाइट स्काई सेंचुरी लद्दाख के अंदर खोला जाएगा। इस टाइप से पहला होगा कि नाइट स्काई सेंचुरी कोई अभ्यारण्य लद्दाख के अंदर खोला जा रहा है, जो लद्दाख के चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का पार्ट होगा। इससे एस्ट्रो टूरिज्म भी प्रमोट होगा इंडिया के अंदर और ये सबसे ऊंचाई पर बना हुआ इस टाइप का यहाँ पर इंफ्रारेड और गामा रे टेलीस्कोप जो है वो भी प्रोवाइड कराए जाएंगे। नेक्स्ट न्यूज़ है यहाँ पर किससे रिलेटेड, डिफेंस से रिलेटेड। भारत की जो सैन्य टुकड़ी है, आर्मी कंटिंजेंट है, उसने वोस्तोक एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया, जो कहाँ पर हुई, रशिया के अंदर यहाँ पर हुई वोस्तोक एक्सरसाइज। एक से लेके सात सितंबर तक यहाँ पर होती है। ट्रेनिंग ग्राउंड जो eastern military district of Russia के अंदर करवाया गया। फिर आपका दूसरा न्यूज़ है, पीएम मोदी जो है इन्होंने नया नेवल इंसाइन जो है निशान कोचिन शिपयार्ड कोची के अंदर इसको लॉन्च किया, जो यहाँ पर अपना कॉलोनियल पास जो है हमारा, जो ब्रिटिशर्स ने हम पे राज किया, उसको हम यहाँ पर हटा रहे हैं। तो ये सेंट जॉर्ज का क्रॉस हुआ करता था, एक रेड क्रॉस हुआ करता था वाइट बैकग्राउंड में, उसको यहाँ पर हटा दिया गया। DRDO and army, Indian army और डीआरडीओ यानी कि डिफेंस रिसर्च एंड ऑर्गेनाइजेशन जो है ये डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, इसने इंडियन आर्मी के साथ मिलके छः टेस्ट फ्लाइट की quick reaction surface to air missile system की, कहाँ से integrated test range Chandipur Orissa coast से इन्होंने किया। तो यहाँ पर फाइव फ्लाइट जो टेस्ट की गई थी ये इवैल्यूएशन ट्रायल चलाया जा रहा था इंडियन आर्मी द्वारा। नेक्स्ट यहाँ पर है आईएनएस सतपुरा और P eight I maritime patrol aircraft है ये, जिन्होंने मल्टीनेशनल नेवल एक्सरसाइज हुई एक्सरसाइज ककाडू, जिसको किसने होस्ट किया, ऑस्ट्रेलियन नेवी ने होस्ट किया, उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया। भारत की नेवी जो है उसने इंडियन नेवल शिप अजय को थर्टी टू ईयर्स के बाद में क्या कर दिया, सेवानिवृत्त कर दिया। ये बत्तीस सालों से ये जो शिप थी अजय नाम की, ये काम में यहाँ पर सरकार के ने अपने इधर ले रखी थी, सेवा में ले रखी थी। अब इसको क्या कर दिया है, डी कमीशन कर दिया, सेवानिवृत्त कर दिया। इसको सेवा में कब लिया गया था, चौबीस जनवरी नाइनटीन नाइन्टी में जॉर्जिया के उधर इनको रशिया के साथ में यूज़ किया गया था। फिर इंडिया और US coast guard hold drill अभ्यास, एक यहाँ पर एक्सरसाइज ड्रिल रखते हैं अभ्यास नाम से, भारत और यूएस दोनों साथ में मिलके। फिर यहाँ पर Sunayana enters Port Victoria Seychelles to participate in annual training exercise operation southern readiness. Southern readiness में भारत की तरफ से जो शिप गई, जो युद्धपोत गया या जो ऐसा जहाज गया, उसका नाम क्या था, सु, सुनायना, ठीक है। तो ये यहाँ पर इसलिए गए ताकि इनको कोई सुनाए ना। Next is book divorce and democracy a history of personal law in post independence India, इसको किसने लॉन्च किया, ये बुक जो है ये किसके ऊपर है, लॉन्च किसके लिए किया गया, तो ये रिटर्न की गई, इसको लिखा किसने, सौम्या सक्सेना ने, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज में यहाँ पर ब्रिटिश एकेडमी फेलो भी हैं। फिर आता है नवतेज सरना क्रिम्सन स्प्रिंग, ये क्या है, ये सेंटर बनाया गया किसके अराउंड, जलियांवाला बाग हत्याकांड का यहाँ पर ये मास्टरपीस जो है ये लिखा गया। तो नवतेज सारना की जो नई बुक है, क्या नाम है उसका, क्रिम्सन स्प्रिंग, ये किसके बारे में बताती है? ये उस जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में बताती है जो 13 अप्रैल 1919 में हुआ। फिर एक और बुक यहाँ पर आई, forging metal, Rupinder Rao and the Pennar story, किसने लिखी? पवन सी लाल ने इस बुक को यहाँ पर लिखा। Pawan C Lal Mumbai based author और जर्नलिस्ट हैं। नेक्स्ट यहाँ पर फॉर्मर प्रेसिडेंट जो हमारे पूर्व राष्ट्रपति थे रामनाथ कोविंद, उन्होंने एक बुक यहाँ पर रिलीज की। बुक का नाम था Ambedkar and Modi reformers ideas performers implementation. ठीक है, तो यहाँ पर ये रामनाथ कोविंद ने इसको क्या किया, लॉन्च किया, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर है आपका वाइस प्रेसिडेंट ने यहाँ पर बुक दी पंडित दीनदयाल उपाध्याय जीवन दर्शन और समी सम, ससम्यकता, ये इन्होंने लॉन्च किया। तो जगदीप धनखड़ ने लॉन्च किया इसको, जीवन दर्शन और समसम्यकता प्रोग्राम न्यू दिल्ली के अंदर लॉन्च किया गया। एक प्रोग्राम के अंदर इस बुक को लॉन्च किया गया जो दीनदयाल अंतु, दीनदयाल जी जो है, पंडित दीनदयाल जी, उनके थॉट्स के बारे में है। अब ऑर्बिट्योरी यानी कि जिनका भी निधन हुआ सितंबर के अंदर, Raju Srivastava passed away at the age of 58, अट्ठावन साल की उम्र में जो कॉमेडियन राहुल, राजू श्रीवास्तव थे उनका निधन हो गया एम्स के अंदर। फिर नेक्स्ट है यहाँ पर लेजेंडरी आर्टिस्ट रहे रामचंद्र मांझी, उनका यहाँ पर क्या हो गया, उनका भी निधन हो गया। ठीक है, रामचंद्र मा-, मांझी जो है यहाँ पर बिहार के अंदर इन्होंने काफ़ी फोक थिएटर आर्ट भी इधर किया है, आर्टिस्ट रहे हैं ये, और इनका निधन हो गया। साइरस मिस्त्री जो कि टाटा ग्रुप के चेयरमैन थे, एक रोड एक्सीडेंट में उनका देहांत हो जाता है। अब बात आती है पर्सन इन न्यूज़ की। पर्सन इन न्यूज़ में यहाँ पर जो बंदे सबसे ज़्यादा न्यूज़ में रहे वो थे गौतम अडानी, पूरी दुनिया के तीसरे सबसे अमीर आदमी बने और पहले ऐसे एशियन और इंडियन बने जो इस पोजीशन पर यहाँ पर बनाया गया। अब इनकी टोटल वेल्थ कितनी बताई, 137 बिलियन यूएस डॉलर बताई। और इन अडानी ने लुई विटॉन जो कि एक लग्जरी ब्रांड कंपनी है उसको पछाड़ दिया बर्नार्ड अर्नोल्ड को, और तीसरे यहाँ पर सबसे अमीर व्यक्ति विश्व के बन गए। सबसे पहले इलॉन मस्क और दूसरे नंबर पे थे जेफ और तीसरे नंबर पे Gautam Adani from India. Next is Zerodha Nikhil Kamath tops Hurun India 40 and under self made rich list 2022 की। निखिल कामत जो है, जो कि ज़ेरोधा के को फाउंडर माने जाते हैं, इन्होंने हुरून इंडिया 40 एंड अंडर यानी कि 40 से कम उम्र के लोगों की जो ये सेल्फ मेड रिच लिस्ट थी, जो खुद से यहाँ पर अमीर बने हैं, उसके अंदर इन्होंने क्या किया, टॉप किया from India. Next is Canada city Markham name street after A R Rahman, composer says he is grateful. यहाँ पर कनेडियन सिटी मरखम जो है उसने अपना जो नाम है गली का वो किसके नाम पर रख दिया, ए आर रहमान के नाम पर रख दिया। फिर आता है इंडिया की एफ एम सी जी यानी कि fast moving consumer good company Pintola जो है उसने सुनील छेत्री को यहाँ पर अपना ब्रांड एम्बेसडर बना लिया।
फिर आप बात आती है कुछ एक न्यूज़ इंडिया एंड वर्ल्ड की। इंडिगो ने डब्ल्यू का सस्टेनेबल इनिशिएटिव यहाँ पर लॉन्च कर लिया। एयरलाइन बन गया एक signatory in clear skies for tomorrow India coalition campaign. तो ये एक कैंपेन चलाई जा रही थी क्लाइस क्लियर स्काइज फॉर टुमारो, जिसमें इसने इसको ज्वाइन किया। सबसे पहली बार clear clean skies for tomorrow launch कब हुआ था? 2019 में जनवरी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट न्यूज़ यहाँ पर 99% से ज़्यादा जो जनसंख्या है वो यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट के according P M two point five particulate matter two point five यानी कि छोटे छोटे जो प्रदूषण के कण हैं वो लेती है यहाँ पर, ऐसी 99% पॉपुलेशन है पूरी दुनिया के अंदर, इंडिया के अंदर, सॉरी इंडिया के अंदर 99% पॉपुलेशन पी पी एम 2.5 को यहाँ पर हेल्थ बेस्ड गाइडलाइंस निकाली कि ये लोग इतना ज़्यादा इनके साथ में दिक्कत आ सकती है कि इतना ज़्यादा पॉल्यूटेड पार्टिकल्स जो हैं ये कंज्यूम करते हैं इनके सांस के थ्रू, ठीक है। फिर इंडिया यहाँ पर बना श्रीलंका का सबसे बड़ा द्विपक्षीय उधार देने वाला, चाइना से भी ज़्यादा अभी तक ग्रांट्स कौन दे चुका है श्रीलंका को? इंडिया दे चुका है। फिर अब बात करते हैं एग्री बिजनेस की। एग्री बिजनेस में इंडिया का जो अपेडा है उसने यहाँ पर पहला कंसाइनमेंट भेजा प्लांट बेस्ड मीट प्रोड्यूसर जो कि गुजरात के खेड़ा डिस्ट्रिक्ट से थे, उन्होंने किसको भेजा? यूएस को भेजा। फिर आता है कृतिज्ञा 3.0, ये नेशनल लेवल का एक हैकाथॉन चलाया गया क्रॉप इंप्रूवमेंट के ऊपर। गया जी डैम भारत के सीएम ने इनॉग्रेट किया, इंडिया का सबसे बड़ा, सबसे लंबा, सबसे लंबाई तक फैला हुआ रबर डैम फाल्गु रिवर पर, ठीक है। 23 सितंबर 2020 में इस स्कीम की यहाँ पर स्थापना की गई थी, जो बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने यहाँ पर longest rubber dam Phalgun river Gaya, Phalgu river, Phalgu नदी गया बिहार के अंदर लॉन्च किया इसको, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर जो आपके पीएम मोदी हैं इन्होंने आधारशिला रखी दुनिया के पहले सीएनजी टर्मिनल की इंडी गुजरात के अंदर, इंडिया में गुजरात के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर world first CNG terminal Gujarat में कौन बना रहा है? पीएम नरेंद्र मोदी। कर्नाटक गवर्नमेंट ने यहाँ पर लॉन्च किया global startup challenge win to rise. Win to rise शुरू किया है, ये फ्लैगशिप इवेंट है ग्लोबल इन्वेस्टर मीट का। इन्वेस्ट कर्नाटका 2022 इन्होंने इसका थीम रखा। नवंबर 2 से लेकर 4 तक बेंगलुरु प्लेस में चलाया गया। Next is Shumang Leela, the traditional art theatre form of all Manipur Shumang Leela festival 2021 से 22 का यहाँ पर इम्फाल मणिपुर में मनाया गया। इंडिया का पहला dugong conversion reserve notified in Tamil Nadu. Tamil Nadu के अंदर हमारे देश का पहला दुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व जो है पाक बे के अंदर इसको क्या किया गया, लॉन्च किया गया। थंजावुर और पुदुकोट्टई पुदुकोट्टई डिस्ट्रिक्ट जो है तमिलनाडु की, वहाँ पर इनको लॉन्च किया गया। ये दो गुंग्स जो हैं ये प्रोटेक्टेड है अंडर, ये एनिमल की स्पीशीज है जो प्रोटेक्टेड है under schedule one of wild life act of 1972। फिर तेलंगाना जो सरकार है उसने यहाँ पर बुत्तुकम्मा, ये जो उत्सव है यहाँ पर मनाया जाता है, उसको स्टार्ट किया। किसके अंदर? तेलंगाना के अंदर बुत्तुकामा मनाया गया। नेक्स्ट इज यूपी का जो भारतोल गांव है, ये पहला ऐसा गांव बना जिसके हर एक घर में आरओ का पानी उनके लिए अवेलेबल है। ऐसे चार चार आरओ के प्लांट इन लोगों ने अपने गांव में बनवाए हुए हैं, जिससे सभी लोगों को साफ पीने का पानी यहाँ पर मिल जाता है। ये आगे चलने वाले टाइम में और भी ऐसे आरओ प्लांट यहाँ पर लगाएंगे। Andaman and Nicobar island become India's first Swachh Sujal Pradesh. यहाँ पर जल शक्ति मिनिस्टर जो हैं उन्होंने अंडमान एंड निकोबार को भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित कर दिया है। यहाँ पर पोर्ट ब्लेयर के अंदर इन्होंने ये अनाउंसमेंट किया। वर्ल्ड वाटर डे के उपलक्ष्य में यहाँ पर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड को डिक्लेयर किया गया hundred percent coverage of rural household. Delhi police यहाँ पर फोर्स कर रही है to make collection of forensic evidence mandatory. यहाँ पर दिल्ली पुलिस जो है वो सबसे पहली ऐसी पुलिस बनी है जो फॉरेन फॉरेंसिक एविडेंस जो होते हैं, जैसे कोई क्राइम हो जाता है तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पर आपसे फॉरेंसिक एविडेंस मांगते हैं, डॉक्टर वगैरह उसका ऑटोप्सी वगैरह करता है, तो उसको मोस्ट इंपॉर्टेंट माना गया, मैंडेटरी कर दिया गया दिल्ली पुलिस के द्वारा। फिर आता है नेश, ने, नेशनल न्यूट्रिशन वीक कब से कब मनाया गया? एक से सात सितंबर। और अगर राष्ट्रीय पोषण माह पूछेगा, मंथ पूछेगा, तो आंसर हो जाएगा एक से तीस सितंबर। फिर आता है cabinet approve signing in an MOU between India and government of Nepal, किसके ऊपर? बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के ऊपर यहाँ पर बनाया गया। 2022 के रैमन मैग्सेसे अवार्ड के विजेताओं के नाम दिए गए। ये फिलीपींस की सरकार देती है। रेमन मैग्सेसे फिलीपींस के सातवें नंबर के प्रधानमंत्री हुआ करते थे। प्लेन क्रैश में मृत्यु हो गई 1957 में, तो 1958 से ये अवार्ड दिया जाने लगा। तो यहाँ पर मेंटल हेल्थ एडवोकेट हैं फ्रॉम कंबोडिया, क्या नाम है उनका? बर्नाडेटे जे मैड्रिड, उनको मिला है। गैरी बेंचगिप, ये इंडोनेशिया से है, इनको मिला है। और तदाशी हटोरी फ्रॉम जापान, इनको भी दिया गया। फिर कल्याण चौबे जो है, इन्होंने बाईचुंग भूटिया को हरा दिया है और ये ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के अध्यक्ष बन गए हैं। बराक ओबामा को एमी अवार्ड मिला है इनकी नेटफ्लिक्स डॉक्यूमेंट्री जो है आर ग्रेट नेशनल पार्क्स, उसके लिए यहाँ पर इसको क्या किया गया है, दिया गया है, ये याद रखना। डुवाइट ईजनहावर जो है ये पहले यूएस प्रेसिडेंट थे जिन्होंने एमी अवार्ड जीता था। एस जयशंकर ने यहाँ पर गुजराती ट्रांसलेशन इनकी किताब का the India way strategies for an uncertain world, ये यहाँ पर क्या किया, लॉन्च किया। लिज ट्रस जो थी ये यूके की पीएम यहाँ पर बनाई गई थी, तीसरी महिला पीएम बनी यूके के अंदर, और चवालीस दिन के बाद में ही इनका इनको इस्तीफा देना पड़ गया। चौवालीस दिन बने हुए इनको हुए थे बस, और इस्तीफा देना पड़ा। इंडिया के जो ग्रैंड मास्टर हैं अरविंद चिदम्बरम, इन्होंने दुबई ओपन चेस टूर्नामेंट जीता। इसरो ने यहाँ पर न्यू टेक्नोलॉजी लेके आया इनफ्लैटेबल एरोडायनामिक्स डेसलरेटर के लिए। महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, गुजरात जो है ये टॉप स्टेट बने पोषण अभियान स्कीम के तहत नीति आयोग ने यह डेटा निकाला। तेलंगाना ने यहाँ पर वर्ल्ड हेरिटेज टैग दिया दो मेगालिथिक साइट्स को। 61 एडिशन हुआ Subroto cup international football tournament का, दो साल बाद ये कंडक्ट कराया गया। इसके अलावा बहुत सारी आपकी न्यूज़ हैं, ये आपको पीडीएफ में मिल जाएंगी, OLIVEBOARD की ऐप पर भी मिल जाएंगी। मेरा टेलीग्राम चैनल जो है शीतल शर्मा जीरो वन, वहाँ पर से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, वहाँ पर भी मैं प्रोवाइड कर दूंगी। मॉक्सिया नासा एक्सपेरिमेंट, जिसमें ये ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेंगे मार्स के ऊपर, ये नया एक्सपेरिमेंट यहाँ पर किया गया। नीरज चोपड़ा ने यहाँ पर सबसे पहला उनका डायमंड लीग टाइटल जीता जूरिक के अंदर, बेस्ट थ्रो राइन का 88.44 मीटर का, पहले ऐसे भारतीय बने ऐसा करने वाले। एलिजाबेथ द्वितीय जो है, जो यूके की सबसे लंबी यहाँ पर मोनार्क रही, यानी कि जो सबसे बड़ी शासन करता रही, सत्तर साल इन्होंने शासन किया और उसके बाद में इनकी छियानवे की एज में मृत्यु हो गई। ये के क्वीन बनी थी, रानी बनी थी 1952 में, ठीक है। फिर यहाँ पर इंडिया जो है उसकी 191 कंट्रीज में से 132 रैंक आई यूएनडीपी के ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के अंदर। पीएम जो है उन्होंने कर्तव्य पथ को यहाँ पर इनॉग्रेट किया और नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जो स्टैचू है इंडिया गेट पे उसको क्या किया, अनवेल इधर किया। तो इसके बाद में जो भी आपकी यहाँ पर डिफरेंट न्यूज़ रह गई हैं Current Affairs की, ये आप पीडीएफ से भी इनको देख सकते हो, ठीक है। ये इस टाइप का पीडीएफ है। आज की क्लास का मतलब क्या था, क्लास का मतलब ये था कि आपको ना ये बताना कि SSC BOLT है क्या और SSC BOLT में किस टाइप से आपको यहाँ पर हमने Current Affairs दिए हैं, कैसे Current Affairs दिए हैं, आपको टॉपिक वाइज भी दिए हैं और काफ़ी सारे Current Affairs जितने भी आपके इंपॉर्टेंट है वो पूरे कंपाइल करके, यानी कि लास्ट में हमने अराउंड यहाँ पर पिचहत्तर, सतहत्तर, पिचहत्तर, यहाँ पर सतहत्तर जो Current Affairs हैं वो आपको यहाँ पर हमने पूरे प्रोवाइड किए हैं, ठीक है। इसके अलावा OLIVEBOARD के SSC BOLT में आपको कुछ इंपॉर्टेंट जनरल नॉलेज के क्वेश्चन मिलेंगे हर एक पीडीएफ के अंदर, यानी कि जैसे कि पहला question, who serve as the head of the national disaster management authority, या फिर हड़प्पन के रिलेटेड एंशियंट हिस्ट्री का, सबसे वर्ल्ड के सबसे लॉन्गेस्ट एंडीज माउंटेन कहाँ पर है, कौन से कॉन्टिनेंट में है, इस टाइप से आपको इनकी आंसर कीज भी मिल जाएंगी कि ऑप्शन कौन सा करेक्ट है। और सिर्फ आंसर कीज ही नहीं गाइज, इसके बाद में जब ये सारे के सारे जो आपके यहाँ पर डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस के आंसर कीज के बाद में आपको इनका लास्ट में सॉल्यूशन भी मिलेगा। इसके बाद में आपको कंप्यूटर नॉलेज के भी कुछ क्वेश्चन मिलेंगे, क्योंकि टीयर टू के अंदर अब कंप्यूटर भी इंक्लूड कर दिया गया है सीजीएल में। और ये देखो जो भी जीके क्वेश्चन स्टार्टिंग में थे डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के थ्रू, यहाँ पर पाँच में कौन आया, इसका अथॉरिटी कौन है, प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर अथॉरिटी होता है। तो आपको विद ऑप्शन प्लस सॉल्यूशन आपको इसके अंदर मिलने वाला है जो SSC BOLT है इसके अंदर। तो इस टाइप से आपको इसके एंड में सारे सॉल्यूशन, क्वेश्चन और सॉल्यूशन मिल जाएंगे जिनसे आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो। और उसी के साथ साथ आपको कंप्यूटर के भी यहाँ पर सॉल्यूशन जो है वो दिए हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने आपके लिए इस SSC BOLT के बेसिस पर कुछ एक एमसीक्यूज आप लोगों के लिए रखे थे, जैसे कि पहला यहाँ पर एमसीक्यू, अभी हमने यहाँ पर न्यूज़ पढ़ी है कि गवर्नमेंट ने थॉमस एम देवासिया को कौन सी ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर बनाया, तो हमने पढ़ा इरडाई का बनाया मैम, किसका, इरडाई का। फिर दूसरी यहाँ पर question, which ministry celebrating पांचवा राष्ट्रीय पोषण माह, तो हमको पता है कि मैम महिला और बाल विकास मंत्रालय ने सेलिब्रेट किया, एक से लेके तीस सितंबर तक सेलिब्रेट किया, थीम रखा महिला और स्वास्थ्य और बच्चा और शिक्षा। फिर कैबिनेट ने यहाँ पर सत्ताईस हजार करोड़ रुपए की स्कीम जो है, जहां पर ये साढ़े चार हजार पीएम श्री स्कूल्स बनाएंगे, इसमें सेंटर का शेयर कितना होगा, तो इसका सेंटर का शेयर हमने अठारह करोड़ यहाँ पर पढ़ा था। इसके अलावा दूसरा यहाँ पर क्वेश्चन, ऑपरेशन मेघ चक्र ये सीबीआई ने कंडक्ट कराया कितने स्टेट और यूटीज में, आंसर क्या हो जाएगा मैम, इक्कीस स्टेट और यूटीज में कंडक्ट कराया गया। राजपथ और सेंट्रल विस्टा लोन्स जो है हमारे दिल्ली के अंदर जो पड़ते हैं, इनका नाम बदलकर क्या रख दिया गया, तो हमने क्या पढ़ा था, कर्तव्य पथ इनका नाम रख दिया गया। जबकि पीएम का जो रेजिडेंस है जिसको रेस कोर्स रोड पे कहा जाता था, उसका नाम बदलकर क्या रखा गया था, उसका नाम बदलकर रखा गया था लोक कल्याण मार्ग। फिर यहाँ पर special assistance to states for capital investment के लिए इंटरेस्ट फ्री लोन कितने सालों का बिना ब्याज का लोन देने वाले थे इन स्टेटों को, ये केंद्र सरकार। तो मैम पचास साल के लिए ये बिना ब्याज वाला यहाँ पर क्या दे रहे थे, लोन इनको ऑफर कर रहे थे। फिर हमारी कंट्री का, हमारे देश का पहला सोलर पावर प्लांट कहाँ पर लगा रहे हैं, मार्च 2012, नोआख विलेज कौन से स्टेट में लगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, राजस्थान में। और अभी फिलहाल में अमेजोन ने क्या बोला कि ये राजस्थान के अंदर एक सोलर फार्म जो है वो भी लगाने वाला है, ठीक है। फिर यहाँ पर नेक्स्ट है आपका फुटबॉल के अंदर इंडिया ने कौन सी कंट्री की टीम को हराया South Asian Football Federation under 17 title जीतने के लिए, आंसर हो जाएगा मैम नेपाल को हराया, वो भी चार जीरो के स्कोर से, जिसमें बेस्ट गोलकीपर साहिल और वैल्यूएबल प्लेयर रहे वन लाल पेका। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर इंडिया की किस कंट्री ने यहाँ पर सबसे पहली मोटो जीपी रेस 2023 में कंडक्ट करने वाला है, तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा मैम इंडिया के इधर नोएडा यूपी में ये कंडक्ट करेगा।
Next, which of the following Yojana completed its two years anniversary, जिससे यहाँ पर 68 लाख नई जॉब्स जनरेट होगी 2025 के एंड तक। तो हमने इसमें किसके बारे में पढ़ा था? मैं मत्स्य संपदा योजना के तहत ये क्या करने वाले हैं, इंक्रीज करने वाले हैं और दो सालों के अंदर फिशरी सेक्टर 14.3 प्रतिशत से बड़ा है। गरीब कल्याण अन्न योजना जो है ये कितने महीने या कितने साल के लिए इसको एक्सटेंड किया गया? तो गवर्नमेंट जो है उसने तीन महीने के लिए इसको एक्सटेंड किया गया। कब तक? दिसंबर 2022 तक। अभी भी ये पाँच किलो जो राशन है हर प्रत्येक व्यक्ति को हर महीने देंगे अगले तीन महीने तक, दिसंबर तक। Which country got its first female PM recently? कौन सी कंट्री को यहाँ पर उनकी पहली महिला प्रधानमंत्री मिली? इटली की नई महिला प्रधानमंत्री कौन बनती है यहाँ पर? तो याद रखना इटली की जो महिला प्रधानमंत्री बनती है उनका नाम क्या है? जियोर्जिया मेलोनी, जो कि ब्रदर्स ऑफ इटली पार्टी की फाउंडर भी कही जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर कौन सी स्टेट ने प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट्स के अंदर आई? आंसर क्या हो जाएगा मैम? केरल यहाँ पर टॉप परफॉर्मिंग स्टेट रहा। फिर कौन सा स्टेट ने अवार्ड जीता एडवेंचर टूरिज्म और ऑलराउंड डेवलपमेंट ऑफ टूरिज्म का? ये अभी हमने पढ़ा कि मैम उत्तराखंड जो है इसने यहाँ पर टूरिज्म, एडवेंचर टूरिज्म भी और ऑलराउंड डेवलपमेंट ऑफ टूरिज्म में भी बेस्ट अवार्ड जीता। मेघदूत मशीन मुंबई स्टेशन में कौन लगवा रहा है इनमें से? तो आंसर क्या हो जाएगा मैम? इंडियन railways लगवा रहा है, थाने, दादर और इस टाइप के मुंबई डिवीजन के अराउंड। इंडिया का पहला नाइट स्काई सेंचुरी कहाँ पर बनाया जा रहा है, लगाया जा रहा है? तो आंसर क्या होगा मैम? लद्दाख के अंदर इसको क्या किया जा रहा है, नाइट स्काई सेंचुरी को लगाया जा रहा है। ये सारे SSC बेस्ड क्वेश्चन है जो मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर डाले हैं। नेक्स्ट यहाँ पर इंडियन नेवी जो है उसने हमारी जो नेवल शिप है अजय, उसको कितने सालों बाद यहाँ पर सेवानिवृत्त कर दिया? तो मैम बत्तीस सालों बाद इसको सेवानिवृत्त कर दिया गया। 1990 में पहली बार 24 जनवरी को इसको लाया गया था सेवा के अंदर और अब इसको सेवा बहिष्कृत कर दिया गया, यानी कि सेवानिवृत्त कर दिया गया। So that's it for today. मुझे लगता है कि आप लोगों को पीडीएफ से काफ़ी हेल्प मिलेगा और ये पीडीएफ आप OLIVEBOARD की ऐप पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं। अब आप समझ गए हैं कि SSC BOLT का मतलब यहाँ पर क्या है। इसके अलावा अगर आपको SSC का कोई भी प्लान लेना है, SSC इलीट या सुपर इलीट, इसमें आपको मॉक टेस्ट का मिलता है, सारे SSC के एग्जामों के मॉक टेस्ट, सीपीओ, सीजीएल सबका मॉक टेस्ट मिलेंगे। और सुपर इलीट में यहाँ पर आपको हमारे OLIVEBOARD के courses, classes plus mock test मिलेंगे। अगर शीतल कोड यूज़ करोगे तो अभी यहाँ पर 45% ऑफ चल रहा है। शीतल कोड यूज़ करने पर मॉक टेस्ट वाला ये कॉम्बिनेशन SSC का मिलेगा 384 का, और 769 में तुम्हें कोर्स और मॉक टेस्ट दोनों मिल जाएंगे शीतल कोड यूज़ करने पर। इसके अलावा SSC प्लस Railway और SSC प्लस Railway इलीट भी अवेलेबल है 400 और 1100 रुपये के अंदर अंदर शीतल कोड यूज़ करने पर। तो शीतल कोड ज़रूर यूज़ करना। इसके अलावा कोई भी कोर्स लेना है OLIVEBOARD पर शीतल कोड का यूज़ कर सकते हो। Thank you so much everyone. यहाँ पर आप हमारी फ्री बुक्स Current Affairs की डाउनलोड कर सकते हैं OLIVEBOARD APP से। और यहाँ पर कोई भी आपको डाउट है तो आप मुझे मेरे टेलीग्राम चैनल पर कांटेक्ट कर सकते हैं, शीतल शर्मा ज़ीरो वन, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जहां पर आपको कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी है यहाँ पर आपकी रिजॉल्व हो जाएगी। That's it for today, that's it for today. Thank you so much everyone. I hope कि आपको सेशन में मज़ा आया होगा। मज़ा आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना इसको, share it with your friends and channel को सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पर ऐसे और बहुत सारे मंथली आपके लिए बोल्ट सीरीज़ और, अ, डिफरेंट जो आपके मॉक टेस्ट के सॉल्यूशंस होते हैं वो आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे। Thank you so much, bye bye and take care. And video को जाते जाते लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.